Hello friends, welcome to my channel. आप सभी का shreya design में बहुत स्वागत है। गाइस, आज हम बनाएंगे बहुत ही इजी वे में एकदम आसानी से और झटपट बन जाने वाली कान्हा जी की ब्यूटीफुल सी ड्रेस, जिसे मैं आपको बनाना बताऊंगी। मैं इसकी आपको पकड़ी भी बनाकर दिखाऊंगी मैचिंग की, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक देखें और एंड तक देखें ताकि आपको एक बार में ही अच्छे से समझ में आ सके। ये देखिए, मैंने यहाँ पर ले लिया है चंदेरी फैब्रिक, जो, जो जिसका मैंने अस्तर और घेर का फैब्रिक एंड सारी जैसे कि पगड़ी हो गई, सबकी पट्टियाँ कट कर ली है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसकी कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी। तो ये देख लीजिए, मैंने कुछ इस तरीके से फैब्रिक कट कर लिया है, जिसकी चौड़ाई और लंबाई मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए गाइस, इसकी हमने जो चौड़ाई रखी है, ये रखी है हमने पाँच इंच। इस तरीके से हमने इसकी चौड़ाई रखी है, पाँच इंच चौड़ाई रखी है। और चालीस इंच भी आप इसकी लंबाई रख सकते हैं, पैंतीस इंच भी रख सकते हैं, इकतालीस इंच भी रख सकते हैं। तो ज़्यादा अच्छे तो इसकी लंबाई रहेगी आपकी पैंतीस से चालीस के बीच में। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर लंबाई रख लेनी है। सिंपल मैंने ये एक उरेब की पट्टी कट की ली है, वो नेफे के लिए की है, और दो पट्टियाँ मैंने सेम एक लंबाई और एक चौड़ाई की, जैसे कि इसकी ढाई इंच इसकी चौड़ाई है और लंबाई इसकी तेरह इंच है। सेम दोनों पट्टियाँ इसी तरीके से कट की हैं, जो जिसकी हम पकड़ी और चोली बनाएंगे। गाइस, आपको इस तरीके से अपना फैब्रिक कट कर लेना है। ये देखिए, हमने सीधी साइड ऊपर की साइड रखी है और हमने अस्तर ऊपर की साइड रखा है सीधी साइड के ऊपर, और इस तरीके से चल सिलना स्टार्ट किया है। इस तरीके से स्टिच करेंगे। गाइस, आपको बहुत सारी ड्रेसेस मेरे चैनल पर मिल जाएंगी जो कि बहुत ही ईजी वे में बनाई हुई हैं। इस तरीके से आप कान्हा जी की काफ़ी सारी सुंदर सुंदर ड्रेसेस बना सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से हम इसको स्टिच करेंगे, फिर इसको पलट लेंगे तो हमारा सीधा पार्ट ऊपर आ जाएगा और हमारा अस्तर नीचे चला जाएगा। तो ये देखिए, इस तरीके से आपकी ड्रेस में बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग आने वाली है और अच्छे से आपकी ड्रेस एकदम रेडी होगी। तो ये देखिए, हमने यहाँ से इसको स्टिच कर लिया है। अब सिंपल हमें कुछ नहीं करना है, एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे अस्तर का। तो ये देखिए, इस तरीके से ये हमारा बन गया है। अब देखिए, हमारा मेन फैब्रिक फ्रंट फैब्रिक ऊपर आ गया है और अस्तर हमारा नीचे चला गया। इस तरीके से आपको सेट कर लेना है। सिंपल अब आपको लगा देनी है एक पट सिलाई इस तरीके से। ये देखिए,
तो ये देखिए, इस तरीके से हम यहाँ पर पट सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे बहुत ही सिंपल वे में। तो ये देखिए, हम ये पोशाक बना रहे हैं। ये वाइट और आसमानी कलर की हमारी पोशाक है। चाहे तो आप इसे कान्हा जी को किसी भी फेस्टिवल पर पहना सकते हैं, होली पर, या फिर आप नवरात्रि में भी पहना सकते हैं। तो ये देखिए, सिंपल हमने इस तरीके से इसमें सिलाई लगानी है और मैं आपको बहुत ईजी वे में ये पूरी ड्रेस बनाना बताऊंगी। तो ये देखिए, पहले हम घूम की साइड, जहाँ से हम घूम भरने स्टार्ट करेंगे, तो हमने वहाँ से भी एक पट सिलाई लगा ली है। धागों को कट कर देंगे। कट करने के बाद में गाइस इसमें आप घूम भरने स्टार्ट करेंगे। तो पहले उससे पहले फिनिशिंग कर लेते हैं। तो जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक या धागे हैं, फिनिशिंग काफ़ी ज़रूरी है, इससे अच्छे से फिनिशिंग आएगी आपकी पोशाक में। तो इस तरीके से हमने पहले धागे और एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया। आप सिंपल इस तरीके से घूम भरने स्टार्ट करेंगे।
तो ये देखिए गाइस, इस तरीके से हम चौड़े चौड़े घूम बनने स्टार्ट करेंगे अपनी पोशाक में। तो हमें घूम लेके आने हैं गाइस साढ़े पाँच पाँच इंच तक। अगर आप चार नंबर की कान्हा जी के लिए बना रहे हैं तो साढ़े चार इंच तक, तीन नंबर के कान्हा जी के लिए बना रहे हैं तो कमर आपको रखनी है साढ़े तीन इंच तक और पाँच नंबर के लिए साढ़े पाँच, छः नंबर के लिए साढ़े छः। इसी तरीके से हमेशा आपको पोशाक बनानी है अपने कान्हा जी की, तभी वो अच्छे से फिटिंग में आएगी। तो ये देखिए मैं इसको आपको नाप कर दिखा देती हूँ, ये साढ़े चार इंच तक आई है और एक बार मैं इसमें एक सिलाई और लगा देती हूँ इसको पक्का करने के लिए। सिंपल इस तरीके से अपने घूमों को पकड़ेंगे और यहाँ से कर देंगे इसकी हल्की सी फिनिशिंग, जिससे कि हमारी नेफे में भी फिनिशिंग आए। तो ये देखिए मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया। उल्टी साइड से इस तरीके से अब हम पकड़ेंगे नेफे की पट्टी को। उरेब की पट्टी ली है हमने, मैंने आपको पहले ही बोल दिया था कि उरेब की पट्टी कट करनी है और सिंपल इस तरीके से अपना नेफा इजी वे में बनाना है बिल्कुल। तो इस तरीके से यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे। डोरी डालनी है अंदर, डोरी डालने के बाद में इस तरीके से हल्का सा फैब्रिक फोल्ड करेंगे साइड से और इस तरीके से पलटेंगे और सिंपल अब हमें कर देनी है सिलाई। तो ये देखिए हल्का सा फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। बहुत ही आसान तरीका है, आप एक बार में ही ये स्टेप आराम से कर लोगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमने पूरे में फोल्ड करके सिलाई लगा दी है। तो हमारा घेर रेडी हो गया है। अब हमें तैयार करनी है इसकी चोली और इसकी पगड़ी। तो ये देखिए मैंने एक सिलाई और लगा दी इसको पक्का करने के लिए। ये हमारा घेर रेडी है कान्हा जी की पोशाक का। तो पहले अब हम बना लेते हैं पगड़ी और चोली। पगड़ी और चोली बनाने के लिए सिंपल हमें इस तरीके से फैब्रिक को फोल्ड करना है और एक सिलाई लगाने स्टार्ट करनी है। इससे काफ़ी फिनिशिंग आएगी। अगर कपड़ा चिकना होता है तो भी वो फिसलता नहीं है और सेट हो जाता है। दोनों पट्टियों में हमें सेम स्टेप करनी है, जैसे कि हमने पगड़ी में सिलाई लगाई है सेम उसी तरीके से हमें चोली में भी सिलाई लगानी है। तो इस तरीके से हम सिलाई लगाएंगे पहले एक और फिर इसे सिंपल साटन रिबन से इस तरीके से लॉक करेंगे। लॉक करना काफ़ी आसान है। सिंपल इस तरीके से मोड़कर आपको उंगली से प्रेस करते हुए सिलाई लगाते हुए जाना है। तो गाइज़ अगर आप मुझसे ड्रेस परचेज़ करना चाहते हैं कोई भी तो इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Shreya craft and creation, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये देखिए हमारी चोली की पट्टी इस तरीके से रेडी हो गई है। तो सिंपल चाहें तो आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं दोनों को फोल्ड करके बीच सेंटर में, या फिर आप इस तरीके से फोल्ड करें। फोल्ड करने के बाद में हल्का सा मैंने यहाँ से फैब्रिक कट कर दिया जो कि एक्स्ट्रा था। अब यहाँ से लगाई है मैंने चोली में सिलाई, जो कि लगाई है डेढ़ इंच तक। ये देखिए इस तरीके से हमने सिलाई लगाई इसमें। ये देखिए डेढ़ इंच तक सिलाई लगाने के बाद में एक सिलाई हम इस तरीके से पट करके लगा देंगे। ये देखिए अब क्या करेंगे, इसको हम बीच से यहाँ से कट कर देंगे। कट करने के बाद में इसको यहाँ से हल्का सा फोल्ड करके एक एक सिलाई दोनों स्टेप में लगा देंगे, जिससे कि धागे रेशे ना निकले, क्योंकि ड्रेस आप खुद से बना रहे हो तो गाइस अच्छे से ही बनानी चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से हमने बना ली है अपनी चोली। अब इसको अटैच कर देंगे हम अपनी घेर में। तो ये देखिए कान्हा जी की जो ड्रेस का घेर है उसमें हमें इसे अटैच करना है। तो सिंपल इस तरीके से हम घेर को फोल्ड करेंगे और बीच सेंटर में यहाँ पे निशान लगाएंगे। निशान लगाने के बाद में सिंपल इस तरीके से अब हमें आगे भी निशान लगा के घेर को रखना है और यहाँ पर रखनी है अपनी चोली, बिल्कुल निशान से निशान मिलाकर बीच सेंटर से, और यहाँ पर इसको स्टिच कर देना है। ये देखिए इस तरीके से सिलाई लगा देंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने इसको स्टिच कर दिया। आराम से ये स्टेप आपका हो जाएगा और आपकी पोशाक बनकर रेडी है। अब हमें बनानी है इसकी पगड़ी, तो मैं पगड़ी भी आपको बहुत आसान तरीके से बताने वाली हूँ। तो पोशाक रेडी है, पहना कर भी दिखाऊंगी कान्हा जी को। पगड़ी पर मेरे पास एक लेस रखी हुई थी गोल्डन कलर की, तो मैंने सोचा वो भी लगा दूँ। अगर आपके पास है तो आप लगा सकते हैं, नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो सिंपल इस तरीके से हमें यहाँ पर लगानी है लेस। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से यहाँ पर एक लेस लगा दी, नॉर्मल सी मेरे पास गोल्डन कलर की लेस थी। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पर हम सिंपल हमारी पट्टी तैयार है, एक पट्टी से ही ये देखिए इस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं आप, या फिर चाहें तो आप इस तरीके से भी फोल्ड कर सकते हैं। तो हमने इस तरीके से इसको फोल्ड किया। अपने आप चाहें तो कान्हा जी के सर से भी घुमाकर गोलाई में से नाप सकते हैं या फिर अंदाजे से भी बना सकते हैं, दोनों तरीके से बना सकते हैं। अब यहाँ से हमने सिलाई लगा दी, धागों को कट कर देंगे। ये देखिए आगे पीछे से। अब क्या करेंगे, जो भी हमारा यहाँ पर फैब्रिक है एक्स्ट्रा उसको पीछे डाल देंगे, यानी कि पीछे निकाल देंगे। इस तरीके से निकाल दिया। हाथ से सेट करेंगे अपनी पगड़ी को दोनों तरफ से, बिल्कुल पगड़ी वाला ही लुक आना चाहिए और सुंदर भी लगनी चाहिए। ये देखिए यहाँ पर आपको ध्यान देना है। इस तरीके से सेट करके अब यहाँ पर हम लगा देंगे सिलाई। तो ये देखिए इस तरीके से स्टिच करके सिलाई लगा देंगे तो हमारी इस तरीके से पगड़ी भी बन जाएगी। अब पहले मैंने ऊपर वाला फैब्रिक कट किया, अब नीचे वाले फैब्रिक को मैं फोल्ड करके यहाँ पर स्टिच कर दूंगी ताकि ये अंदर ही लॉक हो जाए और धागे या रेशे ना निकले। तो ये देखिए गाइस इस तरीके से हमारी पगड़ी भी ब्यूटीफुल सी रेडी है और हमारी पोशाक भी। तो मैं आपको कान्हा जी को ये पोशाक पहना कर दिखाती हूँ कितनी सुंदर लगेगी। तो गाइस मेरे पास है चार नंबर के कान्हा जी जिन्हें मैं ये पोशाक पहना रही हूँ। तो सिंपल इस तरीके से हमें कान्हा जी को ये पोशाक पहनानी है। हाथों के नीचे से लेके जाएंगे और डोरी को बांध देंगे हल्का सा। ये देखिए इस तरीके से डोरी को बांधने के बाद में डोरी को पीछे कर देंगे, बिल्कुल सेट कर देंगे पहले अपनी पोशाक को। ये देखिए इस तरीके से हमने अपनी पोशाक सेट कर ली है। ये देखिए इस तरीके से हमने कान्हा जी को पोशाक पहना दी, काफ़ी अच्छे से, काफ़ी फिटिंग की और सुंदर से ड्रेस कान्हा जी की आई है। अब यहाँ पर पहना देते हैं पगड़ी। पगड़ी हल्की सी लूज थी पर बिल्कुल सेट आ रही थी फिर भी। तो ये देखिए इस तरीके से हमारी ड्रेस बिल्कुल अच्छे से फिनिशिंग से बनी है। अगर आपको ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी सी वीडियो के साथ। राधे राधे, हरे कृष्ण।